Hello everyone, welcome to LawBuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो जैसा कि यार आज की थंबनेल देख के आपको पता लग गया होगा, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पांच इंपॉर्टेंट Writs बताने वाला हूं जो कि Constitution के अंदर दी गई है, जो कि पावर्स Supreme Court को और High Courts को दी गई है। सो यार इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक ज़रूर देखना, पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हम ये जानें कि Writs क्या होती है, थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये आपकी एक बॉडी है और Constitution ने आपको बहुत सारे राइट्स दिए हैं, यानी कि राइट टू लाइफ है, राइट टू फ्रीडम है, राइट टू इक्वालिटी और सब कुछ है। लेकिन मान लीजिए आपके ऊपर ऐसी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं या कुछ ऐसे लॉज बनाए जाते हैं जिसकी वजह से आप वो राइट्स इंजॉय ही नहीं कर सकते, यानी कि आपको घर से बाहर निकलने नहीं दिया जाता, आपको बोलने नहीं दिया जाता, या किसी को पुलिस ऐसे ही जबरन चाहे अरेस्ट कर लेती है। तो क्या आप उन राइट्स को एंजॉय कर पाओगे? तो श्योरली आप उन राइट्स को एंजॉय नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए जो इंडियन Constitution है उसके अंदर Article 32 के अंदर एंड Article 226 के अंदर Supreme Court को और High Court को पावर दी गई है कि वो Writs इशू कर सकता है for the enforcement of fundamental rights. ये राइट इतना इंपॉर्टेंट है कि बी आर अंबेडकर ने, जो हमारे फाउंडर ऑफ द Constitution जो रहे हैं, या जिनको हम कह सकते हैं कि जिन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हमारे Constitution ड्राफ्टिंग के अंदर, उन्होंने इसको heart and soul of the Constitution भी बोला था Article 32 को। और ये इतना इंपॉर्टेंट राइट बताया गया था कि इसको Fundamental Rights के अंदर ही रखा गया है। तो फ्रेंड्स, High Court और Supreme Court दोनों के पास पावर्स होती है Writs इशू करने के लिए। अब वो पांच Writs कौन-कौन सी है जो ये कोर्ट्स इशू कर सकते हैं? सबसे पहले है Certiorari, दूसरे नंबर पे आती है Prohibition, तीसरे पे आती है Mandamus, चौथे पे आती है Quo Warranto और पांचवें नंबर के ऊपर आती है Habeas Corpus. तो फ्रेंड्स, एक एक करके समझते हैं इनको बहुत ही ब्रीफ के अंदर कि ये पांचों Writs का पर्पस क्या है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली हमारी writ है Certiorari. अब Certiorari क्या writ होती है? Certiorari एक तरीके की ऐसी writ होती है जिसमें High Court या Supreme Court ऑर्डर करता है लोअर कोर्ट को, जो मैटर वो ऑलरेडी डिसाइड कर चुका होता है कि वो उसको रिकॉर्ड भेजे उस कोर्ट का और उस केस का, ठीक है, और ताकि उसको वो High Court या जो सुपीरियर कोर्ट है, मतलब High Court हो या Supreme Court हो, वो उसको स्क्रूटनाइज कर सके कि ये लोअर अथॉरिटी ने इस केस को कॉम्पिटेंटली डिसाइड करा है या नहीं करा। और High Court को ऐसा लगता है कि ये ढंग से डिसाइड नहीं हुआ है, किन ग्राउंड्स के ऊपर, मैं अभी आपको ग्राउंड्स बताऊंगा, तो वो उस ऑर्डर को क्वॉश भी कर सकता है। तो जो Certiorari के तीन ग्राउंड्स होते हैं उसमें सबसे पहला है वांट और एक्सेस ऑफ ज्यूरिसडिक्शन, यानी कि जो लोअर कोर्ट है, यानी कि जो इंफीरियर कोर्ट है, उसने अपनी ज्यूरिसडिक्शन से ज्यादा या बिना ज्यूरिसडिक्शन के कोई ऑर्डर पास कर दिया।
दूसरा, principles of natural justice follow ना करे हो। प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस कौन से हैं? सबसे पहला है friends that right to be heard, यानी कि हर एक को राइट है कि उसको सुना जा सकता है। इसके लिए जो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस होता है इसको बोला जाता है ऑडी ऑल्टरम पार्टम। और दूसरा होता है कि अनबायस्ड पर्सन होना चाहिए। इसके लिए जो नेचुरल जस्टिस का राइट होता है वो होता है नेमो ज्यूडेक्स इन कॉजा सुआ। आप इसको पढ़ भी सकते हो। इसका मतलब यह भी हो सकता है कि कोई भी अपने मैटर में खुद जज नहीं हो सकता, कोई भी बायस्ड पर्सन जज नहीं होना चाहिए। एंड तीसरा, जिसकी वजह से सर्शरी को High Court या सुपीरियर Court या Supreme Court ऑर्डर कर सकता है, वो होता है एरर ऑफ Law. तो यानी कि ऐसी एरर ऑफ Law जो देखते ही पता लग जाए उसको इस बेसिस एक ग्राउंड हो सकता है जिसके बेसिस पे High Court certiorari इशू कर दे। लेकिन कितना ही ग्रेव एरर ऑफ फैक्ट क्यों ना हो, उसके ऊपर जो High Court है वो सर्शरी को ऑर्डर या सर्शरी को इशू नहीं करेगा। तो होना चाहिए ग्रेव मिस्टेक ऑफ Law होना चाहिए, ग्रेव मिस्टेक ऑफ फैक्ट है ये एक ग्राउंड नहीं हो सकता सर्शरी का। उसके बाद जो दूसरी writ है हमारे पास वो होती है फ्रेंड्स Prohibition की। अब Prohibition की writ क्या होती है? Prohibition की writ बिल्कुल सर्शरी जैसी ही होती है। तो फिर सर्शरी और Prohibition में फर्क क्या है? सर्शरी और Prohibition में फर्क यह है कि सर्शरी इशू होती है ऑर्डर पास होने के बाद, लेकिन Prohibition में क्या होता है, High Court इंफीरियर Court को ये ऑर्डर कर देगा ऐसी ज्यूरिसडिक्शन वो ना ले जिसके लिए वो कॉम्पिटेंट ही नहीं है, यानी कि मैटर डिसाइड होने से पहले ही High Court ये इशू कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई लोअर Court कॉम्पिटेंट ही नहीं है उस मैटर को डिसाइड करने के लिए, तो हायर Court एक Prohibition की एक writ इशू कर सकता है जिसमें मैटर सुनने से पहले ही उसके ऊपर स्टे हो जाए। उसके बाद जो तीसरी और बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे पास writ होती है वो होती है writ ऑफ Mandamus. तो फ्रेंड्स आपने पीआईएल का भी कॉन्सेप्ट काफी सुना होगा, Public Interest Litigation का। तो Public Interest Litigation में ज्यादातर writ ऑफ Mandamus की ही प्रेयर मांगी जाती है। अब writ ऑफ Mandamus में क्या होता है? writ ऑफ Mandamus में यह होता है कि High Court या जो Supreme Court है वो कंपेल कर सकता है किसी पब्लिक अथॉरिटी को, गवर्नमेंट को, लोअर अथॉरिटी को या और भी कोई ऐसी पार्ट ऑफ द स्टेट को टू डू समथिंग और not to do something in the nature of public authority या पब्लिक ड्यूटी। तो यानी कि पब्लिक अथॉरिटी के अंदर कुछ करना पॉजिटिव एक्शन या कुछ ना करना नेगेटिव एक्शन, तो ये Mandamus के अंदर High Court या Supreme Court इशू कर सकते हैं। लेकिन ये कब इशू नहीं किया जाएगा? जब मान लीजिए कोई प्राइवेट एक्ट हो, यानी कि कोई प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट तोड़ रहा हो, गवर्नमेंट प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट तोड़ रही हो, तो उसके अगेंस्ट Mandamus इशू नहीं हो सकता। या फिर जो पब्लिक ड्यूटी है या पब्लिक अथॉरिटी है या जो पब्लिक ड्यूटी है वो डिस्क्रिशनरी नेचर की हो कि यार वो कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। और Mandamus कब और इशू नहीं हो सकती कि गवर्नमेंट को कंपेल नहीं किया जा सकता या फिर लेजिस्लेचर को कंपेल नहीं किया जा सकता कि वो कोई पर्टिकुलर कानून बनाए, और गवर्नमेंट को यहां तक भी कंपेल रोका नहीं जा सकता कि वो पर्टिकुलर कानून ना बनाए। तो इन दोनों ही केसेस में भी Mandamus इशू नहीं हो सकता। उसके बाद जो चौथी writ है फ्रेंड्स हमारे पास, वो है writ of Quo Warranto. अब इसको समझने से पहले एक छोटी सी स्टोरी, एक छोटा सा एग्जांपल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर ऑफिस है या एक पर्टिकुलर पब्लिक जॉब है जिसके अंदर उसको ज्वाइन करने की जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो मान लीजिए मिनिमम 30 इयर्स ऑफ एज होनी चाहिए, और कोई पर्सन जिसकी एज 27 इयर्स है उस, आ, पोस्ट को ज्वाइन कर लेता है, तो क्या वो अलाउड होगा? वो अलाउड नहीं होगा क्योंकि वो एलिजिबिलिटी मीट नहीं करता है। तो इसी तरह हमारे पास writ आती है Quo Warranto इन्हीं सारी सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए। Quo Warranto के अंदर क्या होता है, अगर कोई पर्सन है जिसने ऐसा पब्लिक ऑफिस ऑक्यूपाई कर लिया है जिसके लिए वो एलिजिबल नहीं है और वो बाय Law अथॉरिटी नहीं है और इन अकॉर्डेंस विद Law उसकी अपॉइंटमेंट नहीं हुई है, तो writ of Quo Warranto issue करी जा सकती है और उस पर्सन से पूछा जा सकता है कि आपने किस अथॉरिटी से इस ऑफिस को टेक ओवर किया है। अगर वो अथॉरिटी शो कर पाता है इन अकॉर्डेंस विद Law तो, तो मैटर डिसमिस हो जाएगा, लेकिन अगर वो पर्सन अपनी अथॉरिटी शो नहीं कर पाता इन अकॉर्डेंस विद Law तो उसको उस ऑफिस से हटा दिया जाएगा, वो उस ऑफिस के अंदर कंटिन्यू नहीं कर सकता। और ये एक ऐसी writ भी है जिसके अगेंस्ट कोई भी पर्सन केस लगा सकता है High Court के अंदर या Supreme Court के अंदर। इसके लिए आपका कोई, आ, कॉज ऑफ एक्शन के लिए कोई लोकस स्टैंडाई होना जरूरी नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप खुद पर्सनली इफेक्ट हो रहे हो, आप कोई भी जाके इसके अगेंस्ट writ लगा सकता है। And friends, last but not the least, बहुत इंपॉर्टेंट जो writ होती है वो होती है writ of Habeas Corpus. तो फ्रेंड्स, Habeas Corpus का क्या मतलब होता है? अगर ये एक लैटिन वर्ड है, इसका मतलब होता है you may have the body. ये किस लिए होती है? अगर किसी पर्सन को इलीगली कन्फाइन किया गया है या इलीगली डिटेन किया गया है पब्लिकली या प्राइवेटली, तो वो पर्सन खुद या उसका कोई रिलेटिव High Court या Supreme Court को अप्रोच कर सकता है for issuing the writ of Habeas Corpus. इसके अंदर क्या होता है, High Court and Supreme Court ये ऑर्डर करेगा अथॉरिटीज को कि उस पर्सन को और वो सारे रिकॉर्ड्स लेके आओ जिसके बेसिस पे वो डिसाइड कर सके कि उसको वैलिडली अरेस्ट किया गया है या वैलिडली कन्फाइन किया गया या नहीं किया गया। High Court और Supreme Court ये देखेंगे कि जो due procedure established by law है Article 21 का, वो फॉलो हुआ है या नहीं हुआ, या कोई वॉयलेशन तो नहीं है Article 22 का, या जो Law के अंदर उसको अरेस्ट किया गया है या कन्फाइन किया गया है वो गवर्नमेंट ने वैलिडली बनाया या नहीं बनाया है, गवर्नमेंट के पास पावर थी या नहीं थी। फॉर एग्जांपल स्टेट गवर्नमेंट ने कोई Law बनाया और किसी पर्सन को अरेस्ट कर लिया पुलिस ने, और बाद में ये पता चलता है High Court की यार स्टेट गवर्नमेंट के पास वो पावर ही नहीं थी Law बनाने की, उसके पास वो ज्यूरिसडिक्शन ही नहीं थी, तो फिर उसकी जो डिटेनमेंट, जो उसको डिटेन किया हुआ है उसको क्वॉश कर दिया जाएगा और पर्सन को छोड़ दिया जाएगा। लेकिन अगर किसी पर्सन को वैलिडली अरेस्ट किया गया है तो उसके लिए बिल्कुल भी Habeas Corpus इशू नहीं हो सकती। ये सिर्फ और सिर्फ इलीगल कंफाइनमेंट और इलीगल किसी को अगर डिटेन किया जाता है तो उसी के लिए Habeas Corpus इशू होती है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की जो पांच Writs मैंने बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को एक्सप्लेन करी है, जो इंडियन Constitution के अंदर दी गई है, जो आपके राइट्स हैं, मेरे राइट्स हैं और हर एक के राइट्स हैं। I hope यार अब आपको ये पांच Writs क्लियर हो गई होंगी। वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर करना, आप अपने सजेशंस नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.